नमस्कार साथियों, doctor Umang Khanna homeopathy clinic के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है। साथियों, आज हम बात करेंगे बुरसाइटिस के विषय में। बुरसाइटिस जिसको कि हम सब लोग जानते हैं कभी इफ़ेक्ट होता है, यहाँ पर आपको अगर सूजन दिख रही है, यहाँ पे एलिवेटेड पोर्शन दिख रहा है, तो यह ही एक बुरसाइटिस की स्थिति होती है जो कभी ना कभी हम लोग फेस करते हैं, या नॉर्मली रिस्ट और रिस्ट और पैर में एंकल के पास होती है। यह बहुत कोई ख़तरनाक स्थिति नहीं होती है, लेकिन आप इरिटेट होते हैं अगर आपके कुछ यहाँ पे उभार ऐसा दिखे। एक कॉस्मेटिक ट्रबल भी देता है और वक्त आने पे या आपके मोशन को भी रेस्ट्रिक्ट करता है। तो अगर समस्या है तो उसका निदान होना चाहिए, जितनी जल्दी हो सके होना चाहिए। और इसी श्रृंखला में इसकी 10 कारगर होम्योपैथिक दवाएं आपके लिए हैं जो बिना अपने जो ये रिस्ट होती है या कोई भी जॉइंट होता है उसके बीच में फ्लूइड फिल सैक्स होते हैं जो कार्टिलेज, बोन और मसिल के बीच में कुशन का काम करते हैं। वक्त के साथ क्या होता है कि इन पे प्रेशर पड़ता है, इन पे जोर पड़ता है, या जो सैक्स होते हैं, फ्लूइड फिल्ड सैक्स होते हैं, या इन्फ्लेम्ड हो जाते हैं। इसी को बुरसाइटिस कहते हैं। इसके सिम्टम्स साथियों, सिम्टम्स आप सब जानते हैं। जब भी आपको उभार लगे और आपके हाथ का रेस्ट्रिक्शन जो कि शुरू में नहीं होता लेकिन थोड़ा सा पेनफुल हो और आपको यहाँ पे इन्फ्लेमेशन लगे, तो वही बुरसाइटिस होता है, आपके जॉइंट्स के बीच में होता है। यही इसका सिम्टम है मेन, जो आपको यह उभार दिखे। कॉज, जब भी रिपीटिटिव एक्शंस होते हैं साथियों, जब आपके बुरसा पे जोर पड़ता है, जब जोर पड़ता है जॉइंट पर, तो यह स्वेल कर जाती हैं, इन्फ्लेम हो जाते हैं, या जो फ्लूइड फिल्ड सैक्स होते हैं आपके बोन और मसल के बीच में जो कुशन का काम करते हैं, तो वही जब इन्फ्लेम हो जाते हैं तो उनको उसी स्थिति को ब्रुटाइटिस कहते हैं। और जो रेपिटेटिव एक्शन होते हैं वही बुरसाइटिस का कॉज होते हैं। हम आपको बताएंगे साथियों बुरसाइटिस को दूर करने की 10 कारगर होम्योपैथिक दवाएं, वो दवाएं जो आपको एफ एन ए सी यानी फाइन नीडल एस्पिरेशन साइटोलॉजी से बचा लेंगी। इसकी संभावना है, लेकिन हम फिर कहेंगे कोई भी दवा बिना कुशल चिकित्सक से पूछे ना लीजिएगा, क्योंकि हर दवा के अपने सिम्टम इफेक्ट हर व्यक्ति पे भिन्न होते हैं। बताते हैं साथियों आपको बुरसाइटिस को ठीक करने की, बुरसाइटिस को ठीक करने की homeopathy में 10 कारगर दवाएं। अब बुरसाइटिस की स्थिति है, आपके घुटने को ट्रॉमा पहुंचा है और उस घुटने में स्वेलिंग आ गई, सूजन आ गई, अलग से आपको पूरा उभार दिख रहा है, तो इसकी सबसे कारगर दवा साथियों घुटने में होने वाली बुरसा की ट्रॉमा के कारण है arnica. Arnica one M power की दो दो बूंद दिन में तीन बार लेकर आप बुरसाइटिस को ठीक कर सकते हैं, अपने घुटने की सूजन को ठीक कर सकते हैं, अपने घुटने के दर्द को आप ठीक कर सकते हैं। फिर साथियों एक स्थिति आती है बुरसाइटिस के कंडीशन में कि आ, हमारे घर की जो महिलाएँ वो लगातार किचन में और घर के वॉशिंग मशीन पे और तमाम जगह काम कर रही हैं और खड़े खड़े उनके पैरों में अब इतनी सूजन आ गई कि वो गांठ ऐसी दिखने लगी है और वो बहुत पेनफुल है, उसको छुआ भी नहीं जा सकता, उससे भी पेन होता है। तो अगर वह स्थिति हो बुरसाइटिस की, आपके घुटने में बहुत सूजन हो गई हो, ख़ासतौर से महिलाओं में जो घर का पूरा काम करती हैं जिम्मेदारी के साथ, तो उसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है स्ट्रिक्टा। स्ट्रिक्टा पल्मोनेरिया थर्टी पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार आप उस स्थिति में ले सकती हैं। जब आपको बहुत ज़्यादा घर का काम करने से आपके घुटनों में सूजन आ गई हो और बहुत ज़्यादा पेनफुल हो रहा हो और अब आप खड़े भी ना रह पा रही हो, तो स्ट्रिक्टा पल्मोनेरिया आपकी ड्रग ऑफ द चॉइस है। यह दवा आपको इस समस्या से निकाल के आपके घुटने को ठीक करके जो ब्रुराइटिस का एक उलझन पैदा कर देने वाली गांठ है उसको ख़त्म करके आपके घुटने को आराम दे देगी। फिर एक स्थिति आती है ब्रुराइटिस में, बुरसाइटिस में कि आपके घुटनों में इतनी सूजन आ गई कि वो जलन पैदा कर रहा है, वो जो बुरसा बना है, जो आपका फ्लूइड का सैक सूज गया है, वह जलन और चुभन करने लगा है। अगर वह स्थिति हो तो उसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है Apis mellifica. Apis mel thirty power में दो दो बूंद दिन में तीन बार वो व्यक्ति ले सकते हैं जिनके घुटनों में बहुत सूजन है, चुभन हो रही है, स्टिंगिंग टाइप पेन हो रहा है और उनको प्यास बिल्कुल नहीं लगती है। अगर यह स्थिति है तो आपकी drug of the choice Apis mel है। आप यह दवा लेके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। एक सिम्टम साथियों homeopathy में आता है, यूँ कहें दो सिम्टम का सेट आता है। एक स्थिति आती है कि आप जब चलते हैं तो आपके तकलीफ बढ़ती है ब्रुराइटिस में, बुरसाइटिस में, जो आपके गांठ है पैर में या घुटने में या कहीं पर भी आप काम कर रहे हैं, जो आपके गांठ है उसमें चलने से सूजन बढ़ती है। और एक होता है चलने से आराम मिलता है। तो इन दोनों परिस्थितियों की दवा है। पहले बात कर लेते हैं चलने से सूजन बढ़ने की। तो अगर आप चल रहे हैं और चलने से आपके पेन और सूजन वॉकिंग से, मोशन से बढ़ रही है, तो उसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा है ब्राइनिया एल्बा। आप ब्राइनिया एल्बा थर्टी दो दो बूंद दिन में तीन बार उस बुरसाइटिस के, यानी कि जो इन्फ्लेमेशन आपके गांठ ऐसी पड़ी है घुटने में, उसके पेन में ले सकते हैं जब आपका चलने से तकलीफें बढ़ रही हों। और इसी श्रृंखला की दूसरी दवा है rhus tox. Rhus tox one M power की दो दो बूंद दिन में तीन बार आप उस स्थिति में ले सकते हैं जब बुरसाइटिस के केस में आपकी गांठ में घुटने में चलने से आराम मिलता हो, तो उसकी दवा रस्टॉक्स है। जैसे मन में विचार आता है साहब थोड़ी दूर चले फिर आराम मिल गया, फिर हम चल सकते हैं एक दो किलोमीटर, अगर वह फीलिंग है तो रस्टॉक्स आपकी ड्रग ऑफ द चॉइस है। आप रस्टॉक्स लेके स्वास्थ्य लाभ प्राप्त कर सकते हैं। फिर साथियों एक स्थिति आती है कि आपके जॉइंट से बहुत ज़्यादा वियर एंड टीयर हुआ और उसके बाद आपको तकलीफ़ होने लगी, तो अगर यह स्थिति आपकी हो कि आपका बहुत ज़्यादा वियर एंड टीयर हुआ, उसके बाद आपको तकलीफ़ होने लगी, आपके घुटने स्वेल कर गए, तो उसको दूर करने की homeopathy में बहुत अच्छी दवा रूटा, रूटा जी है। रूटा 200 पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार आप उस स्थिति में ले सकते हैं जब आपके नी के जॉइंट में वियर एंड टीयर हुआ हो, यानी कि नी के जॉइंट डैमेज हुए हों और वहाँ पे बुरसा बना हो और बुरसा स्वेल करा हो और बुरसाइटिस का फॉर्म ले लिया हो, बड़ा पेनफुल हो, तो रूटा आपके बोन को हील करेगी, बोन का जो एक इरेगुलर सरफेस है उसको रेगुलर करेगी, स्मूदन करेगी और आपको इस समस्या से परमानेंटली निकालने में हेल्प करेगी। ये साथियों कुछ दवाएं थी नी, KNEE BURSITIS के विषय में, घुटने में जब आपके बुरसा बनता है उसके विषय में, क्योंकि वह बहुत तकलीफ़ देता है और जब तकलीफ़ होती है तो फिर उसका निदान पेन किलर के रूप में दिखता है और कहीं ना कहीं मन में संशय रहता है पेन किलर शरीर को नुकसान करेगा, तो यह एक बेहतर उपाय है, आप इसको कर सकते हैं। ये दवाएं साथियों आपकी जानकारी के लिए थी। कोई भी दवा बिना कुशल चिकित्सक से पूछे ना लीजिएगा, क्योंकि तमाम सिम्टम होते हैं, तमाम दवाएं होती हैं, हर किसी की दवा भिन्न होती के लिए दवा भिन्न होती है, लेकिन आपकी जानकारी के लिए यह दवाएं थी। आपके मन में कोई Query हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप नोटिफिकेशन पैनल में अपने क्वेश्चन को लिख सकते हैं या फिर हमारे व्हाट्सएप नंबर जो कि आपके नोटिफिकेशन पैनल में दिया हुआ है इस पर कॉल करके हमसे आप अपनी Query रिजॉल्व करा सकते हैं। आपको साथियों अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, share करिएगा, अपने चैनल को सब्सक्राइब किया होगा औरों को सब्सक्राइब कराने को प्रेरित कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन क्लिक करके यूं ही नए नए वीडियो प्राप्त करते रहिएगा। आपका साथियों इतनी देर हमारे साथ रहने के लिए, साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद।